हम गए हरनिया का ऑपरेशन कराने तो सर कैसे किए कि मेरा पैर सड़ने लगा, बाबू बदबू देने लगा।
हम्म हम्म हाँ,
पैर कटने से सर हमारा शरीर दुनिया संसार डूब गया सर।
हम्म
मेरा कोई सहारा नहीं है सर।
हम्म।
हम सर आप लोग देखते हैं तो हमारा आंसू आ जाता है सर। तो मांग रहा था पचास हज़ार घूस, हम सर कहाँ से देंगे, अपन कागज़ छोड़ दिए।
अभी अभी ये छिलता है ये
बहुत सर, हाँ सर नहीं दिखा रहे।
पूरा। नमस्कार, मैं शुभम और आप देख रहे हैं Bharat Ek Nayi Soch. इस वक्त हम बिहार में हैं और आपको क्या बताएं कि यहाँ पर हम जब निकल रहे थे ना तो कुछ इस तरीके की चीज़ें हमारे सामने, main stream media, digital media बहुत सारे काम कर रही है, अच्छे काम कर रही है, लेकिन कभी-कभी इस इन मुद्दों पे फोकस नहीं हो पाता है। कोई कोई परिस्थितियां ऐसी होती हैं जो दिखती नहीं हैं समाज में, लेकिन वो बहुत दयनीय है। तीन फीट के एक इंसान हैं जो अपनी पूरी फैमिली को उनका जीवन यापन कर रहे हैं और काफ़ी सालों से कर रहे हैं, लेकिन दिक्कत सिर्फ और सिर्फ इतनी है ना कि आज उनके पास पैर नहीं रहा है। एक तो वो पहले से ही दिव्यांग थे, दिव्यांग नहीं कह सकते हैं, बौने थे, और उन वो किस तरीके से अपनी ज़िंदगी को चला रहे थे, अपने बच्चे को पाल रहे थे, लेकिन अचानक से क्या होता है, आइए जानते हैं, इन्हीं से बात करते हैं। कब हुआ, कैसे हुआ?
सर तीन बरिस हो गया सर जी।
हम्म
हम गए हरनिया का ऑपरेशन कराने तो सर कैसे किए कि मेरा पैर सड़ने लगा, बाबू बदबू देने लगा।
हम्म हम्म हाँ, हाँ, हम्म
और सब कोई बोला कि इसको डॉक्टर दूसरा जगह ले जाइए, नहीं तो लड़का मर जाएगा, इसका कैंसर की बीमारी हो जाएगा।
हम्म हम्म हम्म
तो सर हमको दूसरा डॉक्टर यहाँ ले गए तो जल्दी जल्दी पैर कटा तो रुपया लगा सर।
हम्म हम्म
तो हम लोग चंदा तहसील के हम लोग पैसा दे के तो पैर कटा, दवाई के पैसा है सर।
हम्म
जी सर।
मतलब पहले पैर ऐसा इंजेक्शन वगैरह कुछ लगाए थे?
जी पहले बहुत बहुत दौड़ रहे थे सर, बहुत दौड़ रहे थे।
पहले तो एकदम सही था पैर। हाँ हाँ
हमारा परिवार के कोई दिक्कत नहीं होना होना था, नहीं होता था, मगर सब पैर कटने से सर हमारा शरीर दुनिया संसार डूब गया सर।
हाँ हम्म हम्म
मेरा कोई सहारा नहीं है सर।
हम्म।
हम सर आप लोग देखते हैं तो हमारा आंसू आ जाता है सर, आप लोग देखते हैं।
नहीं तो आप आपके लिए ही हम इतनी दूर से आए हैं और आप ही की इन परिस्थितियों को हम दिखाना चाहते हैं और ये हमारा काम है। आप बस बताइए कि कैसे हुआ जब आप गए थे हर, हर्निया का ये ऑपरेशन करवाना था आपको, वो जब आप करवाने गए तो आपका पैर एकदम सही सलामत था, इनका पैर
जी सर।
हाँ, पर नहीं, कोई दिक्कत नहीं रहा था सर।
कोई दिक्कत नहीं थी पैर में, और अचानक से कितने कितने देर में ये पैर सड़ने लगा आपका?
सर दस पंद्रह दिन में सर।
इसमें मवाद बनने लगा और सड़ने लगा।
जी सर।
और ऐसा फिर आप जब आगे ट्रांसफ़र हुआ होगा, दूसरे हॉस्पिटल में गए होंगे, तो उन्होंने कहा होगा कि ये शरीर में भी बढ़ सकता है,
जी कैंसर की बीमारी हो सकता है, जल्दी पैर कटवाओ।
हो सकता है, अगर पैर नहीं कटवाएंगे तो जान भी जा सकती है, इस वजह से पैर कटवाना पड़ गया।
जी सर। जी।
ये अक्सर ही हम बिहार में देखते हैं। एक पहले भी ऐसा केस हुआ था जब हम गए थे, एक बच्ची का हाथ काटना पड़ गया सिर्फ और सिर्फ एक इंजेक्शन की गलती के वजह से। एक गलती सिर्फ और सिर्फ क्या थी कि जो इंजेक्शन लगना चाहिए था मसल्स में, उसको नसों में लगा दिया जाता है और पाँच घंटे में उस पूरी बच्ची का हाथ सड़ के ख़त्म हो जाता है और मजबूरन डॉक्टर को उसका हाथ काटना पड़ता है। वहीं कहीं ना कहीं सेम स्थिति हमारे इनके साथ भी हुई है और हम क्या ही कर सकते हैं, हम इन चीज़ों को दिखाते ज़रूर हैं, लेकिन क्या है ये स्वास्थ्य व्यवस्थाएं क्या है, सरकारी सुविधाएं मिलती ज़रूर हैं, तो क्या इस इस सरकारी सुविधाओं के बदौलत ये अपनी जीवन को जीवन यापन कर पाएंगे? इनके पास आज पैसा नहीं है तो ये सरकारी हॉस्पिटल में जा रहे हैं, तो इसका मतलब ये पैर गंवा दें। और आज तो ऐसी स्थिति आ गई है कि इनके पास तो कुछ भी नहीं रहा है। एक पैर था वो भी आज इस समाज के, और कहते हैं ना कि बड़े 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 नेता आते हैं, बहुत बहुत वादा कहते हैं, लेकिन स्वास्थ्य व्यवस्थाओं पे क्या कहेंगे आप इस तरीके की गलती?
जी सर, कोई सर नहीं आते हैं, कोई नहीं।
कोई नहीं आता है।
जी नहीं सर।
जब आपका पैर कटा है तो कुछ आपने थाना पे या यहाँ के पार्षद को कभी कुछ कहा?
नहीं, वो साबुत मांग रहे थे पुलिस लोग कि साबुत लाइए, कागज नहीं दिया, भाग गया।
हाँ, हाँ, हाँ। हॉस्पिटल का साबुत लाइए।
जी प्राइवेट हॉस्पिटल है, पोली नर्सिंग होम था।
हाँ, हाँ।
जी सर।
नर्सिंग प्राइवेट हॉस्पिटल में?
जी सर।
नहीं, ये पैर जो गड़बड़ हुआ वो सरकारी अस्पताल में हुआ?
नहीं, प्राइवेट में।
प्राइवेट में हुआ।
जी सर।
बताइए, प्राइवेट में, प्राइवेट अस्पताल की अस्पताल की ये हालत जब हो सकती है तो सरकारी का अंदाज़ा ही आप लगा सकते हैं। ये गए थे अपनी चीज़ों को सही करवाने, अपनी बीमारी को सही करवाने, लेकिन आज इनके पास पैर नहीं है। बड़ी तकलीफ़ है और तकलीफ़ होती भी है एक पत्रकार के तौर पे जब इन तस्वीरों को हम देखते हैं, इनके पास आते हैं तो अब जुबान नहीं है कि शब्द नहीं मिलते, हम क्या ही करें। तो ये बताइए कैसे जीवन यापन चल रहा है आपका?
जी सर, हॉस्टल में जाते हैं रामचंद्रपुर, दो सौ अढ़ाई सौ आता है सर, तो बच्चा बुजुर्ग के जीवन पालते हैं।
हम्म, हम्म,
जी सर, अब किराया चार पाँच महीना की किराया हो गया।
हम्म,
प्रभु से मनाते कि हे प्रभु, मेरा कहीं कहिया किराया के उधार होगा, मेरा कहीं जगह भी नहीं है कि अपन जगह पर चल जाएं, किराए पर ज़िंदगी काट रहे हैं।
हम्म, हम्म, हम्म।
जी सर।
बस स्टैंड पे जाते हैं, वहीं से कितना कमा लेते हैं?
दो अढ़ाई सौ सर।
हम्म।
जी सर।
कौन लगवाए वहाँ पर बस स्टैंड पे आपको?
एक साहब थे, वही लगवाए हैं।
अच्छा, कब से काम कर रहे हैं वहाँ बस?
जी सर। सर हो गया सर बीस पच्चीस बरिस सर।
अच्छा, बीस बीस साल से वहीं पे हैं आप।
जी। जी सर, और पैर था बहुत सर, बहुत दौड़ दौड़ के काम कर रहे थे, इतना सोचे के नहीं पड़ता था, नहीं रोने पड़ता था।
हाँ। हम्म, हम्म, हम्म,
जी सर, जब से पैर कट गया तब से मेरा दुनिया संसार डूब गया सर।
हम्म, हम्म।
जी सर।
बच्चों को पढ़ा पाते हैं कि नहीं?
नहीं सर, पैसा नहीं रहता है।
हम्म।
जी नहीं।
एक बच्ची है, उसकी शादी भी आपने कर दी थी, अभी शादी टूट भी गई है।
जी सर। शादी भी छोड़ के भाग गया।
हम्म।
जी सर।
ये स्थिति है ना। और सबसे बड़ी बात हमने कहा कि आपने अपनी बच्ची की शादी टूट गई और आपने कोशिश की नहीं, तो एक आम इंसान जो है ना खुद जब परेशान रहता है ना तो उसके जहन में बहुत सारे सवाल होते हैं। बहुत सारे सवाल इसलिए भी होते हैं कि वो किस तरीके से उस पुलिस प्रशासन और जो भी न्यायपालिका है कब जाएगा। उसके मन में ये आता है कि क्या नाम अगर वहाँ पर गए तो फिर पैसा लगना है, वकील रखेंगे, फिर केस लड़ेंगे, एक परेशानी चली रही है उसके ऊपर से,
जी सर। जी सर। कहाँ जी सर, कहाँ से देंगे सर? गरीब आदमी है, कहाँ से दे सकते हैं?
इसीलिए कोई कंप्लेन नहीं किया।
नहीं, मेन कागज़ भी नहीं दिया डॉक्टर।
हाँ।
हाँ, सब पब्लिक बोल रहा था प्रूफ लाओ।
हम्म। नहीं, लड़की के लिए भी कोई कंप्लेन नहीं किसी ने ये नहीं कहते हैं।
नहीं नहीं सर, नहीं, हम लोग कुछ बोलते हैं, दूसरा किस्म का आदमी है। जी सर।
हम्म। ये डर है, ये डर इसलिए है ना कि पैसा नहीं है, और पैसा आज नहीं है, लेकिन इन्हों इन्होंने ही इन बच्चों को पाला पोसा इतना बड़ा किया है। अचानक से अगर इनके पास पैर होता ना, आज भी के डेट में इनको कोई दिक्कत नहीं होती, कोई दिक्कत नहीं आने वाली थी, क्योंकि ये बहुत ही मेहनती। हम जब यहाँ पर बस स्टैंड पे पहुँचे तो हमें पता चला कि इनके नाम से लोग जानते हैं, और एक बार इनका नाम लेने के बाद वो कहीं भी रहेंगे आसपास आपको पहुंचा दिया जाएगा। और 20 सालों में इन्होंने वो छवि भी बनाई थी और इतनी मेहनत करके अपने पूरे परिवार का गुजर बसर कर रहे थे। तो आप प्रॉपर रहने वाले कहाँ के हैं?
जी सर, हम तो यहीं पर रहते हैं, नालंदा जिला में।
हम्म।
जी।
गांव गिराऊं, मैं यहाँ तो रेंट पे रह रहे हैं आप।
जी, वहाँ रहते हैं ननिहाल बिहिया, आरा जिला।
अच्छा।
जी, तो वहाँ से अपना यहाँ पर आने लगे तो सबकी इज्जत मान होने लगा कि कमाओ जितेंद्र जी, कोई दिक्कत नहीं, गोड़ के गोड़ हले हैं, कमाओ, तुम तो लंबा चौड़ा आदमी नहीं हो कि कर सकते हो मज, मजदूरी।
हम्म। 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 हम्म।
तो हाँ ठीक है ठीक। तो वो साहब एगो रखवा दिए कि जाओ कमाओ, रोज हो मतलब कमाओ जाओ।
हम्म। हम्म। हम्म।
हाँ, तो सर कमाने लगे वहाँ पर।
हम्म।
जी सर, तो किराया पर किराया पर सर ज़िंदगी में अपना काट रहे हैं, कहीं चार जगह नहीं है सर, घर द्वार।
हम्म। हम्म। हम्म।
हमको जगह नहीं, कोनो कोनो हम लोग को कोना जगह दे देंगे, कोनो बिछा के अपना कमाएंगे,
जी वही मालकिनी है।
हम्म।
रोजी रोजगार जरेगा।
हम्म।
हमको यही चाहना है सरकार से, और कुछ कहेंगे। अभी ये बने से चलते हैं, इनको गोड़ से नहीं चल होता है, कभी गिर जाता है, कभी गोड़ छिला जाता है। और गोल है कि नकली गोल है, तो हम भी क्या करेंगे।
अभी आपका ये ये नकली गोड़ है जो आप लगाए हुए हैं, तो इसमें भी दर्द होता होगा जब आप चलते होंगे तो?
बहुत दर्द सर, रोते हैं, बहुत रोते हैं सर, रो रो के काम करते हैं।
हम्म। इस पे जब पैर रखते होंगे तो ये वो उस तरीके से वो चुभता भी होगा।
जी सर, बहुत गड़ता है सर।
हम्म।
जी, एक
इसको पूरा सही करने में कितना पैसा लगता?
एक लाख मांग रहा था पैर वाला।
अच्छा।
हाँ, तो बोला कि एक लाख लाइए आपको हम कुछ दस हज़ार माफ़ कर देंगे, आपको मशीन वाला पैर दे देंगे, आप एकदम आराम से चलिए, कोई चोट ना बिहार आवेगा, धीरे धीरे चल सकते हैं, मैं दौड़िएगा नहीं, मैं इसमें छिड़ाएगा नहीं, हाँ एकदम हल्का रहे।
हाँ। अच्छा। अच्छा। हाँ हाँ। अच्छा। हम्म। अच्छा। अभी अभी ये छिलता है ये।
बहुत सर, हाँ सर नहीं दिखा रहे, बहुत सर।
हाँ, पूरा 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 पैर उसी में लगाते होंगे, जैसे जैसे चलते होंगे।
जी सर, नहीं दिखा रहे सर कि देखिएगा तो नहीं दिखा रहे।
नहीं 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 आ, बिल्कुल नहीं दिखाई। अच्छा, आस-पास के जो पार्षद होंगे या जो नेता होंगे, कभी उनसे मदद मांगने की कोशिश नहीं की आपने?
बहुत किए हैं सर, बहुत पैरवी किए हैं।
हम्म, इलाज के लिए कुछ पैसा मिल जाए।
नहीं सर, कोई नहीं ध्यान दिया सर।
आप दिव्यांग में अब आ चुके हैं आप हैं, तो दिव्यांग कोटे से कुछ नहीं मिलता आपको?
जी सर, जी सर। नहीं सर, चार सौ रुपया और पेंसिल मिलता है चार सौ में, क्या होगा सर?
हम्म, चार सौ रुपये महीना।
जी, हम तो बोल रहे हैं कि मोदी सरकार हमको पर भगवान माने मानते हैं उनको, नीतीश सरकार के भी भगवान मानते हैं कि हमरा पर हमरा पर मेहरबानी करस कि हमको भेजत तो कुछ खाना खुराकी किराया के पैसा देने के लिए।
हम्म, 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 हम्म।
जी सर।
आइए इनके इन बच्चों से भी बात करते हैं। छोटी बच्ची इधर आओ बाबू, क्या नाम है तुम्हारा? नाम बताओ।
नहीं।
हाँ?
रोज।
ये आपकी बेटी की लड़की है।
जी।
बोलो
पढ़ने जाती हो बेटा?
हाँ
बोलो कुछ
हाँ?
हाँ।
किस क्लास में जाती हो?
क्लास नहीं जाते हैं।
क्लास नहीं जाती हो?
नहीं।
कहाँ जाती हो पढ़ने? घर पे पढ़ती हो?
हाँ हाँ।
हाँ? क्लास क्यों नहीं जाती हो
सर
बोलो
बताओ?
नहीं है।
नहीं जा पाती हो?
नहीं।
पढ़ना चाहती हो?
बोलो।
स्कूल जाना चाहती हो?
हाँ।
ये छोटी सी बच्ची है, ये इनकी बच्ची की बच्ची है ये। और सबसे बड़ी बात ये है ना कि आज परिस्थितियाँ ऐसी हैं कि ये स्कूल भी नहीं जा सकती है। ये मजबूर हो जाता है इंसान, क्या करे कि घर भी चलाना है और पूरे परिवार को देखना होता है, लेकिन परिस्थितियाँ कुछ इस तरीके से होना, लेकिन हौसला नहीं आपने हारा, इसको हम सलाम कहते हैं। और Bharat ek nayi soch इसको सलाम कहती है कि इनका हौसला इतना बुलंद है ना कि हर परिस्थिति से लड़ रहे हैं। इतना कुछ होने के बाद इन्होंने ना हिम्मत हारी ना हौसला हारा, अभी तक ये लड़ रहे हैं और इनको सहयोग मिलेगा। इनका हौसला जो बुलंद है, और बहुत सारे लोग हार मान जाते हैं, हार मान जाते हैं और सारी चीज़ों को छोड़ देते हैं, लेकिन इन, अभी हम थर्ड फ्लोर पे, तीसरा तल्ला है ये ना, दूसरा तल्ला है ये, ती-, दूसरे तल्ले पे हैं और ये सीढ़ियों के सहारे आराम से, न किसी की मदद से, अपने पैरों पे ही ये चल के आए हैं।
दूसरा तला।
कहते हैं ना कि हौसला बुलंद होता है तो आज इंसान कुछ भी कर सकता है। और इनकी मेहनत ऐसी है ना कि आज इनको जब ये चलते हैं ना तो हर एक पग पे तकलीफ मिलती है, जितने कदम रखते हैं उतनी बार त-, इनको तकलीफ होती है, लेकिन अपने परिवार का चेहरा देख के, अपने परिवार के बच्चों का चेहरा देख के ये बस स्टैंड हर रोज जाते हैं।
जी सर, डेली जाते हैं सर।
हम्म,
कभी कभी दर्द होने लगा तो रोने लगते हैं, तो हम नहीं जा पाते हैं सर।
हम्म,
सोचे पड़ते हैं कि कैसे हम दवाई करेंगे, कैसे खाना बच्चा लोग को खिलाएंगे, किसी से कहे नहीं जाते हैं, ना कोई से मदद मांगते हैं सर।
हम्म,
घर में अपना भगवान का नाम लेते हैं, हे प्रभु कहिया दुख दूर करिएगा हमको, दुख दूर करिए। तो भगवान सुन लिए आप लोग के दुआ से कि आप लोग हमारा आने लगे, आप लोग मेरा माई बाप हो गए।
नहीं नहीं, आप ये, ये जो चीज़ें हैं ना, जो ये इमोशन है जब हमारे पास आती है ना, ये, ये मैं शब्द नहीं है कि मैं क्या कहूँ और क्या आश्वासन दूँ। सरकारें इतना पैसा खर्च करती हैं बैनर पोस्टर नेतागिरी करने के लिए, बड़ी-बड़ी स्कॉर्पियो निकल जाती हैं, फॉर्च्यूनर निकल जाती है, लेकिन एक व्यक्ति जो एक गांव के कोने में बैठा हुआ है, उसके परिवार की हालत ऐसी है, क्या सरकारें वहां नहीं पहुंच पाती हैं? बिहार सरकार से हम कह रहे हैं कि अगर इस तरीके की तस्वीरें आप तक पहुंचती हैं तो क्या आपका फ़र्ज़ नहीं बनता है कि इनको भी देखा जाए? किस मुसीबत के साथ इनकी एक एक जिंद दिन चल रहा है, कट रहा है, किस मतलब इनका हाथ बार बार जुड़ता क्यों है ना अपने परिवार के लिए, अपने बच्चों के लिए। ये कोई भीख नहीं मांगते हैं। आज के डेट में भी इनके पैर ना होने के बाद वो बस स्टैंड पे जाते हैं, जो पैसा मिलता है जिससे जो अच्छा वहाँ काम क्या है आपका ये बताइए
सर। पटना पटना, बरबीघा बरबीघा, राजगीर राजगीर, नवादा नवादा, सब चारों पट्टी बोलते हैं सर। तो चार रुपया पाँच रुपया जी सर।
जो कस्टमर आते हैं बैठने वाले।
तो वही कंडक्टर देता है सर, बस वाला कंडक्टर कि लो जितेंद्र चौधरी, लो जितेंद्र चौधरी।
हाँ,
कोई देता है कोई नहीं देता है सर। हम अपन प्रभु के दुआ से अपन जो आया भाग में जो अपना पॉकेट में रखे सर। जी सर।
जब इनके पास पैर था तो दौड़ दौड़ के कस्टमर को पकड़ा करते थे और ले आते थे, तो वो कंडक्टर जो है इनको कुछ पाँच दस रुपए इनको दिया करता है। इसी तरीके से ये सौ दो सौ रुपये कमाते हैं और उसी से ज़िंदगी कट रही है। चार सौ रुपये सरकार की तरफ से मिल रहा है और उन चार सौ रुपये में क्या ही होगा। थोड़ा इनके वाइफ से भी बात करेंगे किस तरीके की परिस्थितियाँ हैं। और ये आपकी बच्ची हैं, क्या नाम है पहले आप अपना नाम
हाँ, हमारा पुतुल।
ये बताइए। जब ये चोट लगी तो पूरी हालात बदल गई थी, पहले सब कुछ ठीक था,
पहले सब कुछ ठीक रहा था, पहले दौड़ के काम करे थे, पहले कोई दिक्कत नहीं रहा था। जब से गोर का हाँ, जखनी पैर में तो सब सरकारी मेरा बच्चा तीनों स्कूल में जा रहा था।
बच्चे भी पढ़ रहे थे
जब से पैर कट गया, मैंने चले नहीं गए, वो जख्म बना दिया गोर के। पता चला कि पुर्जी दिखाए हम लोग गए तो डॉक्टर बोला कि नस क्या कत्तल है। धीरे धीरे पता चला, वही हम जी खाली होकर के डेरा हम लोग किराए में रहते, वही भाग गए खाली होकर के। वैसे ही फिर साल भर हम लोग पटना में रहे, डेरा छोड़ छाड़ के अपना काम छोड़ के।
दवाई के लिए।
हाँ, तो दवाई के पैसा वही सब परिवार अपना जितना भी वही कहे कि चलिए जान बचा दीजिए, बाल बुतरू है, नहीं बचाएंगे तो बेचारा बाल बुतरू मर जाएगा, कहाँ से खाएगा। तो वही सब आमदी बचाए इन लोग के, हम लोग को तो वही रहे थे। यही कुल है दिक्कत।
पढ़ल लिखल मैं सर। हाँ सर, इंटर पास है सर, सेकंड डिवीजन।
अच्छा, इंटर तक पढ़े हुए हैं।
जी सर। जी, 2005 में पास किए हैं सेकंड डिवीजन।
अच्छा अच्छा,
तो भी सर हम गए थे फार्म नंबर मास्टर के भी परीक्षा भी दिए हैं, तो फिर लेटर मेरा आ गया, सब कुछ आ गया। तो गए कागज सब आ गया, तो मांग रहा था पचास हज़ार घूस। हम सर कहाँ से देंगे, अपन कागज छोड़ दिए, हम नहीं लिए सर।
वही सर रात देखिए आज क्या हो गया सर। जी सर।
पढ़ने में बहुत अच्छे थे और कहते हैं ना कि ट्वेल्थ तक की पढ़ाई की, कक्षा बारह तक की पढ़ाई की और कंपटीशन में भी तैयारी करने की कोशिश की। इनका पेपर हो गया था और ये अगर अगर आज इन इनके पास सरकारी नौकरी होती ना तो ये तकलीफ़ इनको नहीं होती। सरकार को भी अगर दिव्यांग कोटे से कुछ भी होता है या कुछ भी मदद हो पाती है तो ज़रूर करना चाहिए उन बच्चों के लिए भी जो पढ़ने में अच्छे हैं और इन परिस्थितियों से हट के पढ़ाई कर रहे हैं और कुछ ना कुछ करना चाहते हैं। आज अगर वो स्थिति होती है, सरकारी नौकरी एक इनको ही मिली होती ना, तो आज इनका पूरा परिवार सही से चल पाता, सारे बच्चे पढ़ पाते और सब कुछ बेहतर होता। आज इनके पास पैर नहीं है, असमर्थ हैं, लाचार हैं, उसके बाद भी हिम्मत नहीं हारी है। उन युवाओं के लिए ये सबक है जो हौसला हार जाते हैं, परिस्थितियों में टूट जाते हैं।
वो बच्ची मेरा बड़ा है सर, नहीं बोल पाती है।
अच्छा अच्छा, क्या नाम है बेटा?
बोलवाइए सर, नहीं बोल पाती है।
बोलो।
को को कुद
क्या नाम है इनका?
खुशबू कुमारी बोले में।
खुशबू। खुशबू बोलो बेटा।
को को को
नहीं बोल पाती है। पापा का क्या नाम है?
दे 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 दो दे
शुरू से ही, बचपन से ही नहीं बोल पाती।
हाँ बचपन से हफला जाती है, बोलने में जरी हफलाती है, वही बात है और कुछ में नहीं है।
अच्छा,
इस
मतलब थोड़ा रुक रुक के बोलती है। मम्मी का नाम बताओ।
पोती दियो।
अच्छा, तो कभी इसका दवा या कुछ नहीं करवाए?
बचपन से दवा सब बोले कि और करवाइएगा, जो बोलती और नहीं बोल सकेगी। हम दर्द तो दोबारा ऑपरेशन करवा दिए हैं। अब दोबारा फिर डॉक्टर कि नहीं छोड़ दीजिए, अब ऊपर सब भगवान जाने के नहीं करवा रहे अंदर के फिर करवा दिए। जौन बने जौन बोली मतलब फिर कहाँ से लड़की जाते नहीं सर, तो एक चलते ऑपरेशन हम लोग नहीं करवाते हैं।
खाना पीना पूरा अच्छा पका लेती है सर, खाना पीना पूरा अच्छा पका लेती है, कोई दिक्कत नहीं है सर।
बस बोलने में ही थोड़ा
बोले में सर हकलाती है जरा, जो नस है ना सर वही मोटा हो गया, जीभ नहीं उठ पाता है।
बचपन से जन्मजात है, बाद में नहीं ऐसा कुछ।
जी सर, जी सर, जी नहीं, जी नहीं।
ये है तस्वीरें और हम यहाँ पर जितना रहेंगे ना, जितना इनके पास रहेंगे, और एक से अलग तकलीफ दिख रही है। एक बच्ची है जो बोल नहीं पाती है बचपन से, एक पिता है जो तीन फीट के होने के बावजूद कहते हैं ना कि शारीरिक रूप से उतना स्ट्रांग नहीं थे ये, लेकिन इतनी हिम्मत तो थी कि इनके हाथ पैर थे सलामत थे, लेकिन आज एक पैर भी नहीं है इनके पास और उसके बावजूद इनका हौसला कहीं से भी कम नहीं नज़र आ रहा है। ये परिस्थिति को देखने के बाद आप क्या सोचते हैं कमेंट सेक्शन में ज़रूर कहिएगा और एक ज़रूर रिक्वेस्ट करिएगा कि इनके परिवार के लिए एक प्रे हो, एक प्रार्थना हो कि इनका परिवार अच्छा हो पाए और जितनी भी सहयोग Bharat ek nayi soch के तरफ से और आपके तरफ से हो पाएगी वो बहुत अनुरोध रहेगा। तो आप देखते रहिए Bharat ek nayi soch. मैं शुभम त्रिपाठी, नमस्कार।